नमस्ते साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस एक और नई video के साथ में। साथियों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, यदि आपका पीएफ कट रहा है तो आपको उसका uan number को Activate kaise करना है, इस video में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो video के नीचे लिंक दिया गया है, आप वहां पर जाकर के इस वेबसाइट पर आ सकते हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा है UAN employee provident fund organisation. इस वेबसाइट्स को आपको ओपन कर लेना है। जब आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर मेरा कुछ नेट स्लो चल रहा है, इस वजह से थोड़ा लोडिंग में प्रॉब्लम हो रही है। और इसके बाद दोस्तों आपको जो मैसेज मिला इसको कट कर देना है और आपको जूम करके दिखाता हूँ कि आपको क्या करना है। स्क्रॉल करना है और नीचे जाना है। यहाँ पर आपको Activate uan पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप दिखाई दे रहा होगा ये Activate uan, तो इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो uan activate करने के लिए दोस्तों आपको इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपकी तरफ रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा नेक्स्ट पेज पर। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया हुआ है, तो अभी नेट मेरा थोड़ा स्लो है, इस वजह से ये ओपन हो रहा है अभी। तो ये ओपन होने के बाद में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पेज खुलेगा आपके सामने। तो यहाँ पर आपका UAN number, date of birth और उसके बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पर डिटेल्स को फिल करना है। तो मैं यहाँ पर अपनी डिटेल को फिल कर देता हूँ। सबसे पहले आपका uan number यहाँ पर फिल करना है। uan number आप दोस्तों अपने पेमेंट स्लिप से या फिर अदर जगह से कंपनी से भी ले सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो दोस्तों कैसे लेना है, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी video बनाया है, आप उस पर जाकर भी ले सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर कुछ इसको ब्लैक कर दिया है, हाइड, ये ऑटोमेटिकली सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दोबारा से अपना डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो आपको है वो डालनी है। तो डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आपको मैं इस पर क्लिक करना है डेट ऑफ बर्थ के लिए, और अभी मैं भर लेता हूँ। तो फिर उसके बाद दोस्तों आपको अपना नाम डाल देना है यहाँ पर, जो भी आपका नाम रहेगा डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद। तो ये मैंने डाल दिया। अब दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ और ऊपर तरफ आपका जो uan number था उसको फिलअप पूरी डिटेल को आपको कर देना है बाकायदा। तो यहाँ पर आपको ईयर अपना सेलेक्ट कर लेना है, मंथ सेलेक्ट करना है केयरफुली। अगर आपका मिसमैच हो जाएगा तब दोस्तों आपका Activate होने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर आपको सहूलियत बरतनी है दोस्तों, आपको अपना यहाँ पर देख कर ही फिलअप करना है। जो भी डिटेल होगी करेक्ट फिल होगी तो ही दोस्तों आप यहाँ पर Activate कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपका Activate नहीं होगा uan number. तो उसको आप अच्छे से ध्यान रखें। बाद में दोस्तों आपको Activate करने के लिए मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी, तो मोबाइल नंबर आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद आपको जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चा कोड को दोस्तों आपने यहाँ पर नीचे कॉलम दिया हुआ है, उस कॉलम पर आपको फिलअप कर देना है। तो यहाँ पर मैं इसको फिल कर दे रहा हूँ। और फिल करने के बाद दोस्तों आपको केयरफुली देख के फिल करना है। और उसके बाद दोस्तों गेट ऑथराइजेशन पिन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको क्या होगा कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होता है और यहाँ पर ओटीपी भेज दिया गया है। और कुछ सेकंड वेट करते हैं, अभी ओटीपी मिल जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ओटीपी को फिल करना है। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। तो यहाँ नीचे आपको ओ टी पर ओटीपी फिल करना है जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आया हुआ है। और उसके बाद दोस्तों गेट ऑथराइजेशन पिन के बाद दोस्तों आपको सबमिट कर देना है। तो ये यहाँ पर मैं ओटीपी फिल कर दे रहा हूँ और यहाँ पर मैं पहले हाइड हो जाएगा ये, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ आपको।
और ये पूरा प्रोसेस आप केयरफुली कीजिएंगे तो ही आप दोस्तों Activate कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपका uan activate नहीं हो पाएगा। आप ध्यान रखिए, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका मोबाइल नंबर सब एक साथ आपका मैच होना चाहिए, गड़बड़ ना करें आप दोस्तों। और ये मैंने फिल कर दिया और इसके बाद दोस्तों आपको एक रिसीव हो जाएगा मैसेज, जिस पर दोस्तों आपका जो Activate uan का मैसेज मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि मेरा जो है uan successfully जो है Activate हो चुका है। इसके बाद दोस्तों आपको मोबाइल पर एक मैसेज मिलता है जिसमें दोस्तों आपका पासवर्ड और uan दोनों चीज़ें आपको मिल जाती हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं।